Hello everyone, I am possible class में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पृथ्वी की गतियां के बारे में, जो कि ज्योग्राफी का लेसन नंबर थ्री है और ये सिक्स स्टैंडर्ड की ज्योग्राफी का लेसन नंबर थ्री है। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम लोग पृथ्वी की गति के बारे में पढ़ेंगे। जो पृथ्वी है वो घूर्णन कैसे करती है, परिक्रमण कैसे करती है, ठीक है। और ये जो जितने भी ये जो चैप्टर है ना वो बहुत मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है Ctet के लिए। ठीक है, Ctet के लिए चैप्टर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप अंत तक ज़रूर देख के जाइएगा और पेन और एक बुक भी रख लीजिए ताकि जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें आपको मिलती हैं आप तुरंत उसको लिख लें, ताकि एग्ज़ाम में आपको रिवीजन करने के लिए वापस से वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। तो वीडियो के साथ साथ ना आप अपने नोट्स भी बनाते चलें ताकि सब्जेक्ट वाइज आपको नोट्स जो है मिलते रहें। जो भी चीज़ आपको इम्पोर्टेंट लगती है, जो भी मैं आपको बताऊँगी ना, वो सारी चीज़ें आपको क्या करना है, लिख लेनी है। ठीक है, थोड़ा टाइम तो ज़रूर लगेगा बट डेफिनेटली ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा आपके लिए Ctet के एग्ज़ाम के दौरान। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो पृथ्वी है ना, उसकी दो प्रकार की गतियां होती है। ठीक है, तो एक होता है घूर्णन और सेकंड जो होता है वो होता है परिक्रमण। ठीक है, तो पृथ्वी जो है ना अपने अक्ष पर घूमना, मतलब जो पृथ्वी है वो अपने ही प्लेस पे round and round round and round घूम रही है, उसको हम कहते हैं घूर्णन कहलाता है वो। ठीक है, और जब पृथ्वी सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। ठीक है, मतलब सूर्य है, ठीक है, ये हमारा सूर्य हो गया। अभी जो पृथ्वी है वो क्या कर रही है, एक स्थिर कक्ष में। ठीक है, कक्ष मतलब होता है रास्ता, फिक्स्ड पाथ। इस फिक्स्ड पाथ में कभी अर्थ यहाँ पहुंचेगा, कभी अर्थ यहाँ पहुंचेगा, कभी अर्थ यहाँ पहुंचेगा, कभी अर्थ यहाँ पहुंचेगा। तो सूर्य का परिक्रमण लगाना क्या कहलाता है, परिक्रमण कहलाता है। ठीक है, पृथ्वी का एक, पृथ्वी का जो अक्ष है ना वो एक काल्पनिक रेखा है जिसे इसके कक्षीय सतह से सिक्सटी सिक्स एंड हाफ डिग्री का कोण बनाती है। तो अगर आप देखोगे कितने डिग्री का कोण बनाती है हमारा, तो ये जो हमारा अर्थ है ना, तो वो कितना डिग्री टिल्टेड है, twenty three and half degree tilted है। ठीक है, तो अगर हम बीच में से लाइन करें तो ये जो कोण बन रहा है ना, ये कितने का बनेगा, sixty six and half degree का कोण बनाती है। तो हमारा जो अर्थ है वो कितना डिग्री का कोण बनाता है, sixty six and half degree का कोण बनाती है। और वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे कक्षीय समतल कहते हैं। ठीक है, पृथ्वी जो है वो सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है, वो तो हमको पता ही है। और जो पृथ्वी का आकार होता है ना वो गोले के समान है, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही क्या होता है, सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। हमें तो पता ही है ना कि भाई जो अर्थ है और जो हमारा सन है, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, अर्थ जो है वो राउंड शेप में होने की वजह से सन की रोशनी जो है ना वो किसी किसी पार्ट में ही एक साथ में पहुंच पाती, किसी किसी पार्ट में नहीं पहुंच पाती है, ठीक है। तो सूर्य की ओर वाले भाग में क्या होता है, दिन होता है, जबकि दूसरा भाग जो होता है वो सूर्य से दूर होने के दूर होता है, जिसके वजह से वहाँ पर क्या होगी, रात, ठीक है। तो सूर्य बना लेते हैं, चलिए सूर्य बन गया, तो ये हमारा सूर्य हो गया, ये हमारा अर्थ हो गया, ठीक है। तो यहाँ तक सन की लाइट आ रही है, तो यहाँ पे क्या रहेगा, डे रहेगा। बट जो पीछे वाला एरिया है यहाँ पर सूर्य की लाइट नहीं जा रही है, तो यहाँ क्या रहेगा, अंधेरा, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा डे और ये क्या हमारा रहेगा, नाइट, ओके। फिर वही धरती क्या होती है, पृथ्वी गोल घूमती है, तो जहाँ पर काला है यहाँ पे नाइट हो जाएगा और ये वाला एरिया में क्या हो जाएगा, डे हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो परिक्रमा है वो प्रतिदिन का होता है। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। क्या कहते हैं, प्रदीप्ति, प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। ओके, फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये जो हमारा अर्थ है ना, इसमें डे बन गया और नाइट भी बन गया, ठीक है। ये जो बीच वाली लाइन है ना, जो रात को दिन से अलग बना रही है, इसको ही हम क्या कहते हैं, प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं, ठीक है। जो क्या करते हैं, दिन तथा रात को विभाजित करता है, मतलब कि एक नेचुरल बाउंड्री आ जाती है कि भाई इतना दिन है इतना रात है। तो इस लाइन को क्या कहते हैं हम लोग, प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं, ठीक है। यह जो वृत्त होता है ना वो अक्ष के साथ नहीं मिलता है। जैसे कि आप 3.2 में देख सकते हैं कि जो पृथ्वी है वो अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में लगभग 24 घंटे का समय लेती है, ठीक है। अब जो हमारा अर्थ है ना, पृथ्वी जो है वो अपने ही प्लेस पे गोल गोल घूमने के लिए कितना घंटा लगाती है भाई, 24 घंटे लगाती है, ठीक है। तो घूर्णन के समय काल को पृथ्वी दिन कहा जाता है। तो ये जो डेली का जो प्रोसेस है ना, जिसको हम लोग हिंदी में इंग्लिश में कहते हैं रोटेशन, तो ये जो अपने प्लेस पे राउंड लगाने की जो प्रक्रिया है उसे हम कहते हैं पृथ्वी दिन, या फिर इंग्लिश में अगर हम बात करें तो इसे कहा जाता है अर्थ डे, ठीक है। क्या कहा जाता है, अर्थ डे। और ये पृथ्वी की दैनिक गति है, मतलब एवरी डे का उसका क्या है, ये काम है, ठीक है। डेली का ये काम है इनका, भाई अपने प्लेस पर डेली ये घूमती ही रहती है, ठीक है ना। चलिए I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो देखो ये वाला हमारी कक्षीय समतल है, मतलब बीच वाला एरिया, और कितना डिग्री हमारा टिल्टेड है, twenty three and half degree tilted है, तो ये वाला जो एरिया है वो sixty six and half degree का होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे देख लिखा हुआ है, क्या आप जानते हैं, तो प्राचीन भारतीय जो खगोल शास्त्री थे जिसका नाम था आर्यभट्ट, उन्होंने बताया था कि जो पृथ्वी है हमारी वो गोल है और अपने अक्ष पर घूर्णन करती है, मतलब कि घूमती रहती है। तो किसने बताया था ये? आर्यभट्ट ने बताया था, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अगर पृथ्वी जो है ना वो घूर्णन नहीं करती, अपने प्लेस पर गोल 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 नहीं घूमती, तो क्या होता, ठीक है। तो अगर सूर्य के तरफ वाले पृथ्वी में भाग में हमेशा दिन होता, राइट, जिसके कारण उस वाले पार्ट में फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, वापस से हम बनाएंगे सन, ये हमारा सन चमकता हुआ, और इसके बाद हम बना लेते हैं हमारा अर्थ ब्लू कलर का, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल अब ये अर्थ जैसा है वैसा ही रहेगा, ठीक है, घूमेगा नहीं, तो सन की रोशनी यहाँ पर पूरे टाइम सन की रोशनी रहेगी, तो ये वाला एरिया जो है वो यहाँ पर लगातार क्या पड़ेगी, गर्मी पड़ेगी, ठीक है। और दूसरे भाग में सन की लाइट तो जाती ही नहीं है, तो यहाँ पर क्या होगा, through out, throughout the life क्या रहेगी, यहाँ पे ठंड पड़ती रहेगी, ठीक है। तो इस तरह की अवस्था में जीवन कभी भी संभव नहीं हो पाता है, क्योंकि जो हम ह्यूमन बींग्स है, जो हम इंसान है ना, हमें एक मॉडरेट टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है उसे हम परिक्रमण कहते हैं, ठीक है। और पृथ्वी जो है ना एक वर्ष में कितना दिन लगता है उसको सूर्य का एक चक्कर लगाने में, तीन सौ पैंसठ एंड वन फोर्थ डे लगता है, ठीक है, तीन सौ पैंसठ एंड वन फोर्थ डे लगता है। तो दिन में सूर्य का एक चक्कर वो लगाती है, मतलब तीन सौ पैंसठ एंड वन फोर्थ दिन में सूर्य का वो एक चक्कर लगाती है। तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं, एक वर्ष काउंट करते हैं, मतलब कि तीन सौ पैंसठ दिन मानते हैं। तथा अपनी सुविधा के लिए हम क्या करते हैं, ये छः घंटे का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली जो है ना अर्थ को थ्री सिक्सटी फाइव डेज के साथ साथ वन फोर्थ डे, मतलब कि अगर आप चौबीस घंटा को डिवाइड कर दोगे चार से तो कितना आएगा, ठीक है, छः से डिवाइड करोगे कितना आएगा, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, राइट। तो चार नहीं, हाँ, जैसे कि मैंने बताया आप लोगों को, तो हमें क्या करना है, चौबीस घंटे को डिवाइड करना है किससे, चार से, राइट। तो फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर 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 फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो फोर फोर ज़ा फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, तो कितना घंटा लगेगा भाई उसको? छः घंटा एक्स्ट्रा लगता है। तो यही छः घंटे जो होते हैं, चार साल के छः घंटे बन जाते हैं हमारे चौबीस घंटे, और वहीं से हमारा एक दिन एक्स्ट्रा हो जाता है। कब? लीप ईयर में। उस टाइम पे जो हमारी फेब्रुवरी है वो ट्वेंटी नाइन की होती है। अब अब चल रहा है दो हज़ार चौबीस, और दो हज़ार चौबीस में हमारी फेब्रुवरी कैसी है? लीप ईयर की है, ठीक है। उसमें ट्वेंटी नाइन डेज होते हैं। तो ये ट्वेंटी नाइन डेज आते कहाँ से हैं भाई? तो यहीं से, ये जो वन फोर्थ है ना, इसको हम स्टार्टिंग में काउंटिंग ही नहीं करते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन काउंटिंग करते हैं, फिर चार साल बाद इसका हम लोग एक दिन बना लेते हैं, ठीक है। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। तो ये चैप्टर काफ़ी छोटा है, मुझे लगता है कि बस इतना सही है। तो एक काम करते हैं, इतना हम नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे, ठीक है। बस इतना पढ़ लेते हैं और छोटा सा ही वीडियो है ताकि आपको भी ज़्यादा दिक्कत नहीं हो। तो जो मैंने बताया, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि चार वर्षों में क्या होता है, प्रत्येक एक वर्ष में जो बचा हुआ छः घंटा होता है उसको मिलाकर एक दिन यानी कि चौबीस घंटे के बराबर वो हो जाता है, ठीक है। इसके अतिरिक्त दिन में, दिन को फरवरी जो है ना, उस दिन को फरवरी महीने में जोड़ा जाता है, क्योंकि फरवरी महीने में ऑलरेडी डेज जो होते हैं वो कम होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार प्रत्येक चौथे वर्ष फरवरी माह, चौथे वर्ष मतलब हर चार साल में जो फरवरी होती है वो अट्ठाईस के बदले उनतीस दिन की होती है, ठीक है। क्योंकि जो हमारा छः घंटा पृथ्वी एक्स्ट्रा ले लेती है ना, ठीक है, इस छः घंटे को हम लोग चार साल में जोड़ते हैं और ये चौबीस घंटे का पूरा एक दिन हो जाता है। तो ऐसा वर्ष जिसमें तीन सौ छाछठ दिन होते हैं या थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी सिक्स दिन होते हैं, उसे हम लीप वर्ष कहते हैं, ठीक है। अब पता लगाइए कि अगला जो लीप वर्ष है कब आएगा। तो अभी तो फिलहाल दो हज़ार चौबीस में ही हमारा लीप ईयर है। अब नेक्स्ट कब आएगा? दो हज़ार अट्ठाईस, मतलब तक जो दुनिया है वो उसमें बहुत सारे बदलाव आ जाएंगे, हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे बदलाव आ जाएंगे, ठीक है। अब थ्री पॉइंट थ्री से स्पष्ट है कि पृथ्वी जो है ना वो दीर्घवृत्ताकार पथ पर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। ये क्वेश्चन पचास बार आया है कि जो पृथ्वी है वो कौन से आकार में चक्कर लगाती है, तो दीर्घवृत्ताकार, ठीक है। जो ओवल शेप होता है ना, ऐसा राउंड लगाती है ना, तो इसको बोलते हैं दीर्घवृत्ताकार, ठीक है। ध्यान दीजिए कि पृथ्वी जो है ना पूरे कक्ष में एक ही दिशा में झुकी हुई है, ठीक है ना। तो एक ही दिशा में झुकी हुई है, हर एक दिशा में झुकी नहीं है, सिर्फ एक ही दिशा में झुकी हुई है। और सामान्यतः एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत एवं शरद ऋतुओं में बांटा गया है।
ठीक है, जो हमारा एक साल है ना, उसको क्या किया है, अलग अलग सीज़न में बांटा गया है। तो वो सीज़न कौन से कौन से हैं, गर्मी है, सर्दी है, वसंत है और शरद है। ठीक है, ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति के परिवर्तन के कारण होता है। फॉर एग्जाम्पल, बीच में हमारा सन होता है, ठीक है, बीच में हमारा सन है, बट जो हमारा अर्थ है ना, ठीक है, उसको दीर्घवृत्ताकार में घूमना है और हमारा सन जो अर्थ है कभी वो इधर रहेगा, कभी इधर रहेगा, कभी इधर रहेगा, कभी इधर रहेगा, कभी इधर रहेगा। ठीक है, तो इसका जो डायरेक्शन है वो हमेशा चेंज होता रहता है। उसके ही वजह से जो बारिश है और जो मौसम में भी इसके वजह से ही बदलाव होते हैं। तो किसके वजह से होते हैं? पृथ्वी के स्थिति के कारण। ठीक है, पृथ्वी की स्थिति के कारण या पृथ्वी के परिवर्तन के कारण जो पृथ्वी है वो अपना स्थिति हमेशा चेंज करती रहती है, इसके कारण सीजन्स में चेंज आते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आई होप आपको समझ में आया होगा। समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बहुत सारा सपोर्ट कीजिए मुझे, आपके सपोर्ट की मुझे अत्यंत ज़रूरत है। अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर ताकि ये भी नोट्स बना पाए, क्योंकि एन सी ई आर टी के हिंदी मीडियम को नोट्स जल्दी नहीं मिलते हैं। आपको जो भी इजी लगता है ना, ज़रूरी नहीं कि जो मैंने बताया है यही आपको ठीक लगाना है या वही आपको लिखना है। जो भी आपको ईजी लगता है, जो समझ में आता है कि हाँ भाई ये आया हुआ क्वेश्चन है या ये आ सकता है, तो आप उसको लिख सकते हो रफली, ताकि आप उसको आगे भविष्य में याद कर सको। ठीक है, ताकि वो के वी एस में भी काम आए, एन वी एस में भी काम आ जाए, आपके किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में काम आ जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और ख़त्म करेंगे हम लोग इस टॉपिक को। So thank you so much everyone, bye bye, take care.